हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल Tutorial planet में। क्लास ट्वेल्थ का ग्रुप डिस्कशन जो सीरीज़ है, आपके बुक में ग्रुप डिस्कशन वाला सीरीज़ है वो चल रहा है। इस टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे Human Rights, मतलब मानव का अधिकार। हर एक मनुष्य का अधिकार है जीना, जीवन का अधिकार उसे है, और स्वतंत्रता पूर्वक जीना। कोई उसे गुलाम नहीं बना सकता और कोई उसे उसके जान को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। कोई भी मनुष्य अपने पूरी आज़ादी के साथ जी सकता है, उसे जीना चाहिए, तो उसका ये अधिकार है। तो Human Rights के बारे में हम आज पढ़ेंगे। तो ये आपके इंग्लिश राइटिंग स्किल्स को ये बढ़ाएगा, तो आप जुड़े रहें। और बहुत सारा वीडियो, करीब दस वीडियो बन चुका है, तो वो वीडियो भी जाके देखें। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा उस प्लेलिस्ट का, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। Rights are the basic needs. Rights मतलब होता है अधिकार। Are the basic needs, basic ज़रूरत है, आधारिक ज़रूरत है, ठीक है, सबसे महत्वपूर्ण ज़रूरत है। ऑफ ह्यूमन लाइफ, मनुष्य की ज़िंदगी में अधिकार सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बिना अधिकार के मनुष्य का जीवन बेकार है, गुलाम का कोई जीवन जीवन नहीं होता। They make our life worth living. ये जो राइट्स जो है, अधिकार जो हैं, मेक our life, हमारे जीवन को बनाते हैं वर्थ लिविंग, जीने लायक। अधिकार की वजह से ही हम अपनी जीवन को अच्छे से जीने लायक बना पाते हैं, ठीक है। और गुलाम कैसे रहते थे वो सिर्फ गुलाम ही समझ सकते हैं। गुलाम की ज़िंदगी कोई ज़िंदगी नहीं होती है। इट रिमूव्स डिस्क्रिमिनेशन, ये हटाता है। डिस्क्रिमिनेशन मतलब भेदभाव। एंड मेक्स ऑल इक्वल, और सबको इक्वल बनाता है। भेदभाव हटा करके ये सबको समान बनाता है। अधिकार, मानव को अधिकार जो मिलता है उसमें सब समान है, कोई ऊंच नीच नहीं है। इट ब्रिंग्स पीस, ये लाता है शांति, एंड हारमोनी, और तालमेल, सामंजस्य, लोगों के बीच में तालमेल लाता है। इट रिमूव्स डिसकॉन्टेंटमेंट, ये असंतोष को हटाता है। असंतोष, सबको अगर समान अधिकार दिया जाए तो लोगों के मन में असंतोष नहीं रहेगा। इन आवर कंट्री, हमारे देश में human rights have been granted, human rights प्रदान किया गया है, टू ऑल, सभी को, without any consideration of caste, बिना ध्यान में रखे किसी जाति को, कलर एंड क्रीड, किसी रंग और किसी धर्म को बिना ध्यान में रखे। कंसिडरेशन मतलब होता है सोच, ध्यान। तो बिना इन चीज़ों को ध्यान में रखे सबको Human Rights सेम मिला है। They are, there are courts to see बहुत सारे कोर्ट हैं देखने के लिए। Whether it is implemented properly, कि कहाँ पर इसे उचित तौर पर, उचित तरीके से इसका इम्प्लीमेंट किया गया है, इसको लागू किया गया है या नहीं। If anybody is deprived, deprived मतलब होता है वंचित, अगर कोई भी वंचित है ऑफ his human right, अपने मानवाधिकार से, he must raise his voice, उसे अवश्य अपना आवाज़ उठाना उठाना चाहिए, अपनी आवाज़ उसे अवश्य उठानी चाहिए अगर उसे अधिकार नहीं मिला है तो। One must raise voice against any kind of exploitation, अगर उसके साथ किसी प्रकार का एक्सप्लॉयटेशन मतलब शोषण होता है तो उसे अपनी आवाज़ इसके खिलाफ ज़रूर उठानी चाहिए। अगेंस्ट मतलब होता है खिलाफ। ओनली then, सिर्फ तभी, it will be meaningful, it will be meaningful, इसका कोई अर्थ रह जाएगा, मानवाधिकार का अर्थ रह जाएगा। अगर आपको धर्म, आपके धर्म को लेकर के, आपके जाति को लेकर के, या फिर आपके भाषा, आपके रंग को लेकर के आपके साथ किसी प्रकार का कहीं पर भी पूरे भारत में आपके साथ अगर भेदभाव होता है तो आपको इसके विरुद्ध, इसके अगेंस्ट ज़रूर अपने आवाज़ उठानी चाहिए, तभी मानवाधिकार का महत्व रहेगा। ठीक है, और आप पढ़े लिखे हैं तो आपको अवश्य ही आवाज़ उठानी चाहिए। कहीं पर किसी के साथ बुरा होता है, किसी के साथ शोषण किया जाता है तो ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और अपना ख्याल रखें। Thank you so much, bye bye, take care.